Good morning class second. तो बच्चों विंटर वेकेशन के बाद आज आज आपकी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। तो प्लीज़ जैसे आपने अभी तक इसमें ध्यान दिया है, उसी तरीके से आप फिर से इसको समझिए और पढ़िए, ठीक है? तो आज देखते हैं हम आज क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आज जो हमारा लेसन है वो है हमारा lesson number nine, page number seventy two, और वो है हमारा Educative class, ठीक है? तो ध्यान से सुनिए इसे, बुक खोल के रखिए और ध्यान से इसको सुनिए, ठीक? तो देखिए, It was a cold winter morning. The children asked their teacher whether he could take the class outside in the sun. It was a cold winter morning मतलब जो स्कूल में बच्चे जा रखे हैं वो बता रहे हैं अपने क्लास का जो उनका कैसा माहौल है। तो it was a cold winter morning मतलब जो सुबह है वो कैसी है, कोल्ड है, ठंडी है। The children ask their teacher, जो बच्चे हैं वो अपनी टीचर से पूछ रहे हैं कि whether he could take the class outside in the sun, कि जो उनकी टीचर है वो क्लास कहाँ लेंगी, क्योंकि जो मौसम है वो ठंडा है, तो वो क्लास उनकी कहाँ पे चलेगी, आउटसाइड इन द सन, धूप में बैठा के क्या उनको पढ़ाएंगे। The the teacher readily agree, जो उनकी टीचर है वो बहुत जल्दी से क्या हो गई इस बात के लिए सहमत हो गई हैं, मान गए हैं। The children ran out happily, और जो बच्चे हैं जब बच्चों को बाहर ले जाते हैं तो बच्चे क्या हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। अब देखिए इनका क्या है, ये कन्वर्सेशन है बच्चे और टीचर्स का, ठीक। Teacher, today I will ask you the questions about the months in a year. तो उनकी टीचर उनको कह रही है कि बच्चों आज जो मेरा सवाल है वो किससे रिलेटेड है, वो है महीने, साल में कितने महीने होते हैं उसको लेकर उनका सवाल है, ठीक। Teacher, how many months are there in a year. तो टीचर ने सवाल किया है कि साल में कितने महीने होते हैं। तो राहुल ने जवाब दिया सर ट्वेल्व, मतलब सर साल में बारह महीने होते हैं। Teacher, name the months which have thirty one days. Teacher ने कहा कि name the one months which have thirty one days. आप उन मंथ का नाम बताइए जिसमें थर्टी वन डेज होते हैं। तो किस बच्चे के लिए बोला, सोनू के लिए। सोनू, सोनू ने रिप्लाई किया जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर एंड दिसंबर। तो साल के वो महीने हैं जिनमें थर्टी वन डेज होते हैं। जनवरी है, मार्च है, मई है, जुलाई है, अगस्त है, अक्टूबर है और दिसंबर है। टीचर, टीचर ने बोला good, which months have thirty days. अब टीचर ने दूसरा सवाल किया कि उन मंथ्स के नाम बताइए जिनमें थर्टी डेज होते हैं। तो ये सवाल पूछा गया राजीव से। तो राजीव ने रिप्लाई किया अप्रैल, जून, सितंबर एंड नवंबर। तो वो जिस साल में तीस महीनों का जो महीना होता है वो होता है April, June, September and November. Teacher ने कहा how is the month February different from other months Ankita, February साल के अलग महीनों में अलग क्यों होता है? साल के जो बारह महीने हैं उनमें जो मंथ है फरवरी वो अलग क्यों है? तो अंकिता ने कहा February has only twenty eight days. तो फरवरी क्यों अलग है? फरवरी इसलिए अलग है क्योंकि जो फरवरी है उसमें कितने डेज़ होते हैं? ओनली ट्वेंटी एट। फरवरी का जो महीना है साल में उसमें केवल अट्ठाईस ही दिन होते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। Teacher, how many days are there in a leap year? Akshat, Akshat से मैम ने पूछा कि जो leap year, how many days are there in a leap year, leap year में कितने डेज होते हैं? अक्षत ने क्या जवाब दिया? अक्षत ने जवाब दिया there are three sixty six days in a leap year. Leap year में थ्री सिक्सटी सिक्स डेज होते हैं। ठीक है। Teacher, which month has the extra day? Varun. तो टीचर ने फिर वरुण से पूछा कि which month has the extra day, extra day कौन सा महीना है जिसमें एक्स्ट्रा डे होते हैं? ठीक है। वरुण ने कहा sir February has twenty nine days. February जो महीना है उसमें कितने डेज होते हैं? ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। रोहित, रोहित ने सर से पूछा sir when does a leap year come? जो लीप ईयर है वो कब आता है, वो कब होता है? टीचर ने क्या कहा? टीचर ने कहा it comes after every four years. हर चार साल बाद जो लीप ईयर है वो आता है। Next leap year will be two thousand sixteen. तो टीचर ने जवाब दिया है कि जो हर चार साल बाद क्या होता है, लीप ईयर आता है और next leap year will be two thousand sixteen. जो ये बात जो है ये आ, पुरानी बात है, इसलिए टीचर ने ये जवाब दिया है कि जो 2016 आएगा वो क्या होगा, लीप ईयर होगा। Teacher, how many weeks are there in a month? अब टीचर ने पूछा कि how many weeks are there in a month, कि मंथ में कितने वीक्स होते हैं? अनुजा ने कहा फोर वीक्स। एक महीने में कितने हफ्ते होते हैं? तो अनुजा ने रिप्लाई किया four weeks. Teacher, does anybody want to ask a question? क्या कोई और क्वेश्चन पूछना चाहता है? तो स्टूडेंट्स ने कहा, बच्चों ने कहा no sir. Just then the bell rings and the children rush inside for their next class. उसी समय बेल बजी, घंटी लग गई और सभी बच्चे जो है अपनी दूसरी क्लास के लिए अपनी क्लास के अंदर एंटर हो गए। They had thoroughly enjoyed the special class. उन सभी बच्चों ने वो जो क्लास थी उसको क्या किया, बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। ठीक है, तो ये लेसन है आपका, ये कंप्लीट हो चुका है और आपने इसको एक बार रिवाइज़ करना है, बुक आपने रीड करनी है। अगर आपको समझ नहीं आता है तो आप एक बार वीडियो देखिए, इसका जो हिंदी ट्रांसलेशन आपको बताया गया है उसको समझिए, लेसन को समझिए, पढ़िए। ठीक है, और इसके बाद हम इसको आगे बढ़ाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है।